दोस्तों, इस वीडियो में आपसे फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई के ट्रिमर के बारे में बात करने वाला हूँ। ये जो ट्रिमर है, इसका मॉडल नंबर डिफरेंट है और ये नया मॉडल आया था। ये नया मॉडल जैसे ही आया था, वैसे कुछ टाइम तक बिका, उसके बाद ये सोल्ड आउट होने लगा। मतलब ज़्यादा फिर इसका स्टॉक आउट था, स्टॉक में नहीं आ रहा था ये प्रोडक्ट, इतना पॉपुलर नहीं हो पाया। फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई की M four D twelve Q जो ट्रिमर है, वो मैंने काफ़ी सारी मंगाई है। बीस से ज़्यादा मैंने ट्रिमर परचेज करवा दी होगी रिलेटिव्स को और जो मेरे फ्रेंड्स हैं उनको। और ये ट्रिमर मैंने एक बार ही मंगवाई है। इसके अगर मैं ओवरऑल फीडबैक की बात करूँ तो 2022 में हमने इसे परचेज़ किया था, दो साल के आसपास यूज़ करते हुए हो चुके हैं। फीडबैक अच्छा है, लेकिन इसका बैटरी बैकअप, प्रिसीजन और थोड़ा सा जो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है उसके मुकाबले M four D twelve Q जो कि आपको आगे वीडियो में दिखने वाली है। मैंने जो बॉक्सेस मंगाए थे उनका मैंने वीडियो बनाया था, तो वीडियो में आगे आपको दिखने वाले वो। इसका सबसे मेन पॉइंट ये था कि इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा था, उसके मुकाबले इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा था, लेकिन प्रिसीजन के मामले में थोड़ा सा ये उसको टक्कर नहीं दे पाई। उन्नीस बीस का अंतर है, लेकिन वो ज़्यादा बेटर लगी मुझे पर्सनली। डिज़ाइन इसकी काफ़ी अच्छी लगी, बैटरी बैकअप इसका कम लगा, बाकी ओवरऑल जो ट्रिमर वो पहले वाला जो मॉडल था वही अच्छा था। और प्राइस की बात करूँ तो प्राइस चार सौ रुपये में हमें देखने को मिल जाती है सेल में, नॉर्मल डेज में पाँच सौ रुपये में आपको देखने को मिलेगी। ये जब आई थी उसके बाद खूब सेल हुई, ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इसे रेट किया, लेकिन फिर उसके बाद ये आउट ऑफ स्टॉक शो होने लगी, तो फिर इतना रनिंग में नहीं रहा। अगर आपको वो M four D twelve Q जो ट्रिमर है वो नहीं मिलती है तो आप इसे सेकंड ऑप्शन की तरह परचेज कर सकते हैं। चार सौ रुपये में काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है अगर उसके कंपेयर में बात करूँ तो, अगर नहीं मिलता है तो। लेकिन अगर आपको वो प्रोडक्ट मिल जाता है तो आप फिर उसे ही परचेज करें, फर्स्ट प्रायोरिटी पर उसे ही रखें। यही मेरा इस वीडियो में आपको फीडबैक था। इस ट्रिमर के अगर मॉडल नंबर की बात करूँ तो इसका model number F K P B zero one है और जो ये M four D twelve Q trimmer है वो इस टाइप से हमें देखने को मिल जाती है, आप देख सकते हैं। इनमें और दोनों में डिज़ाइन का इस टाइप से अंतर है। और मैं खुद पिछले चार पाँच सालों से ये M four D twelve Q trimmer use कर रहा हूँ पर्सनल यूज़ में, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। For the price, for the price ध्यान रखिए दोस्तों, हमेशा अगर आप ज़्यादा पे करते हैं तो फिर आप अदर ऑप्शन पर जाएँ, लेकिन 500 के अंदर ये काफ़ी अच्छी ट्रिमर लगी मुझे ओवरऑल दोनों। और फर्स्ट प्रायोरिटी पर M four D twelve Q जो ब्लू कलर की दिख रही है उसको रखें, सेकंड प्रायोरिटी पर इस नई डिज़ाइन वाली ट्रिमर को रखें। इसके साथ भी हमें चार कॉम्बो देखने को मिल जाते हैं, क्लीनिंग ब्रश और जो सॉल्यूशन होता है, जो इसका लुब्रिकेशन का सॉल्यूशन है वो देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल अच्छा है, इंडिकेटर और जो बटन का पोजीशन है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। ओवरऑल चार्जिंग केबल भी देखने को मिल जाती है, सब कुछ वैसा का वैसा ही सिस्टम है, बस इसका जो डिज़ाइन और लुक है वो चेंज किया गया है। और देखिए आप इस टाइप से हमने काफ़ी सारे ट्रिमर्स परचेज कर रखी है, बीस से ज़्यादा हमने ये ट्रिमर परचेज कर ली है, अलग अलग रिलेटिव्स के पास है, तो अच्छा फीडबैक है for the price, value for money product है। और इसकी दो साल की हमें वारंटी देखने को मिल जाती है। सबसे अच्छी बात तो ये लगती है मुझे फ्लिपकार्ट की तरफ से। तो फोर लेंथ सेटिंग के साथ और क्लीनिंग ब्रश और साथ में पूरी एसेसरीज के साथ पैंतालीस मिनट के बैटरी बैकअप के साथ ये रोल अच्छी ट्रिमर हमें देखने को मिलती है। और अगर आप भी इन ट्रिमर्स को यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट में अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।